हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 14 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है GENDER. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, identify the given words as male और फीमेल। बच्चों यहाँ पर जो वर्ड्स हैं आपको उन्हें मेल और फीमेल के रूप में पहचानना है कि कौन सा वर्ड जो है वो मेल है और कौन सा वर्ड जो है वो फीमेल के लिए है। And put them in the correct star, और उन्हें सही स्टार में फिल करना है। Do it in your notebook, और इसे आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर वर्ड्स हैं girl, bull, king, tiger, cow, grandfather, grandmother, son, boy, daughter, tigress and queen. तो बच्चों यहाँ पर पहले लिखना है हमें मेल वर्ड्स कौन कौन से हैं। तो बच्चों मेल वर्ड्स हैं किंग, किंग कहते हैं राजा को, जैसे कि एग्जाम्पल है बुल। नेक्स्ट है टाइगर, टाइगर मीन्स होता है बाघ। सन, सन मीन्स होता है बेटा। बॉय, बॉय मीन्स होता है लड़का। एंड ग्रैंडफादर दादाजी। तो ये सभी क्या हैं, ये मेल वर्ड्स हैं। अब नेक्स्ट है फीमेल। फीमेल वर्ड्स कौन कौन से हैं, जैसे कि एग्जाम्पल है गर्ल, गर्ल मीन्स होती है लड़की। तो गर्ल जो वर्ड है वो किसके लिए यूज़ किया गया है, लड़की के लिए, तो जो कि एक फीमेल है। तो अब फीमेल के लिए और कौन कौन से वर्ड हैं, काउ, काउ कहते हैं गाय को। क्वीन, क्वीन मीन्स होती है रानी। टाइग्रेस, टाइग्रेस मीन्स होती है बाघिन। नेक्स्ट है ड्यूटर, ड्यूटर मीन्स बेटी। एंड ग्रैंड मदर दादी जी। अब है बच्चों question number two, match the pictures of the given male forms with their female forms. बच्चों यहाँ पर मेल फॉर्म्स की जो पिक्चर हैं उन्हें उनके फीमेल फॉर्म से मैच करना है। तो बच्चों फर्स्ट है जैसे कि अंकल, तो अंकल क्या है, अंकल जो है एक मेल वर्ड है, तो इसका फीमेल वर्ड कौन सा होगा, आंट। तो बच्चों इसे आंट के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है लायन, लायन मीन्स होता है शेर, तो बच्चों इसका मेल वर्ड कौन सा है, लायनेस, तो इसके साथ मैच करेंगे शेरनी। उसके बाद है प्रिंस, तो प्रिंस का फीमेल वर्ड क्या होगा, प्रिंसेस, तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है कॉक, कॉक कहते हैं मुर्गा को, तो कॉक वर्ड का फीमेल वर्ड क्या होगा, हैन, तो हैन के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है डॉग, तो डॉग वर्ड का फीमेल वर्ड है बिच, इसके साथ मैच करेंगे। अब है बच्चों question number three, change the gender of the given nouns, दी गई नाउन्स के GENDER चेंज करिए with the help of the words given in the brackets, brackets में दिए गए वर्ड्स की हेल्प से। And write the answer in your notebook, और आंसर को अपनी नोटबुक में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर है फादर, यहाँ पर ब्रैकेट में है मदर और डॉग। तो फादर वर्ड है, इसका फीमेल वर्ड क्या होगा? तो बच्चों इसका होगा मदर, यहाँ पर मदर लिखेंगे। नेक्स्ट है बुल। तो बुल जो है एक मेल वर्ड है, इसका हम GENDER चेंज करेंगे तो कौन सा वर्ड आएगा? तो बच्चों यहाँ पर है फादर और काउ, तो इसका बच्चों फीमेल वर्ड है काउ, यहाँ पर काउ लिखेंगे। नेक्स्ट है टाइगर। तो बच्चों टाइगर का क्या होगा? टाइग्रेस और बिच, तो होगा बच्चों टाइग्रेस, यहाँ पर टाइग्रेस लिखेंगे। नेक्स्ट है पिकॉक। पिकॉक मीन्स होता है बच्चों मोर। तो बच्चों इसका फीमेल वर्ड क्या होगा? फॉक्स या फिर पिहैन। तो बच्चों क्या होगा? पिहैन, यहाँ पर लिखेंगे पिहैन। पिहैन कहते हैं मोरनी को। नेक्स्ट है हॉर्स। तो हॉर्स का क्या होगा? Mare. Life skill, how to reduce garbage. Garbage को कैसे रिड्यूस करें? Little changes in our routine habits can make a big difference in managing waste. अपनी हैबिट्स में चेंज करके हम वेस्ट को मैनेज करने में एक बड़ा अंतर ला सकते हैं। Some simple changes that helps in reducing garbage are. कुछ सिंपल से चेंज हैं जो कि गार्बेज को रिड्यूस करने में हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि अवॉइड प्लास्टिक बैग्स, प्लास्टिक के जो बैग हैं उनसे बचें, उनका यूज़ ना करें। यूज ऑफ पेपर और क्लॉथ बैग, कागज़ के या फिर कपड़े के बैग्स का यूज़ करें। Learn to repair rather than discard. Discard करने की अपेक्षा उन्हें सही करना सीखें। डिस्कार्ड कहते हैं छोड़ देना, त्याग देना। स्टॉप यूजिंग डिस्पोजेबल आइटम्स, जो आइटम्स डिस्पोज किए जाते हैं उन्हें यूज़ करना बंद करें। यूज ऑफ रीयूजेबल आइटम्स, जिन आइटम्स का दोबारा यूज़ किया जा सकता है ऐसे आइटम्स का यूज़ करें। Buy second hand items, second hand items खरीदें। एंड डोनेट यूज्ड गुड्स, और जो सामान जो है यूज़ किए जा सकते हैं उन्हें दान करें। कंपोस्ट योर फूड वेस्ट, और जो आपका वेस्ट खाना होता है उसे कंपोस्ट करें। Reduce, reuse, recycle, happier earth. पानी का कम यूज़ करें, इट मीन्स अधिक से अधिक बचाएं, कम में काम चलाएं। रीयूज, और जो बचा हुआ पानी होता है उसे दोबारा से किसी में यूज़ करें और चीज़ों को रिसाइकिल करें, जिससे क्या होगा, हमारी जो पृथ्वी है वो खुश होगी, हैप्पी होगी। संस्कारशाला, फेलियर डजेंट टीच यू, असफलता आपको यह नहीं सिखाती है how to value the success, कि सफलता की कैसे वैल्यू करें। इट टीच यू, ये आपको सिखाती है how to solve the problems, कि समस्याओं को कैसे सॉल्व करें। गेम है slide ball. Place three four glasses on a table, एक टेबल पर तीन या चार ग्लासेस रखिए। टेक एन आयरन रूलर, उसके बाद एक आयरन का रूलर लें। स्लाइड्स बॉल ऑन इट, अब इस पर बॉल्स को स्लाइड करें। So that it falls into the glass, ताकि ये जो है उस ग्लास में गिर जाएं।
फूड है papaya, pumpkin etcetera. Activity story telling. Daily routine, begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.